हाई फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हाउ मेनी टाइपस ओ पैंगवीन्स आर देर ओन प्लैने अर्थ तो विदावड एनी फर्दर अडू, लेट्स गेट सार्टेड तो फ्रेंड्स इस वक्त दुनिया भर में पैंगव पैंगवीन की स्पीशीज विलुप्त हो सकती है, according to the IUCN Red List. तो यार उमीद है कि ऐसा ना हो, पैंगवीन्स इंटरनाशनल और बर्ड लाइफ इंटरनाशनल जैसे कंसर्वेशन ग्रूप्स महनत कर रहे हैं कि इन स्पीशीज को विलुप्त होने से रोब सके, आप इन कंसर्वेशन ग्रूप्स को सपोर्ट कर सकते हैं अपने डोनेशन जिनने उनके लंबे पूच वाले पंखों के लिए जाना जाता है इस पैंगवीन्स का साइंटिफिक नेम है पाइगोसलेस एडलियाए इसकी पॉपिलेशन 2.5 मिलियन रीडिंग पेर्स है लाइफ स्पैन इसकी 15-20 येर्स है और रही बात इसकी कांसर्वेशन स्टाटस की तो ये लीस्ट कंसर्ण है ये पैंगवीन्स अंटार्टिका की कोस्टल एरिया में पाये जाते हैं नमबर टू आफ्रिकन पैंगवीन्स पैंगवीन्स के एक बैंडेट ग्रुप का हिस्सा है उन्हें ब्लैक फुटेट पैंगवीन और जैकास पैंगवीन भी कहा जाता है इस पैंगवीन्स का साइन्टिफिक नेम है फनिसकस डीमर्सस इसकी पॉपुलेशन तकरीबन 15,000 है लाइफ स्पैं इसका 20 येर्स है इस पैंगवीन्स का कांसर्वेशन स्टाटस इन डेंजर है यानि ये फ्यूचर में विलुप्ट हो सकता है एक्स्टिंक्ट हो सकता है आ इन स्ट्रेप पैंगवीन ब्रश टेल्ट पैंगवीन्स गूरुप का एक हिस्सा है इनके चिन के नीचे एक ब्लैट स्ट्रैप होती है जो एक कान से लेकर दूसरे कान तक होती है और इस पैंगवीन का साइन्टिफिक नेम है पैंगोसलस अंतार्टिका इसकी और कुछ आइलेंड के कोस्टल एरिया में पाए जाते हैं नमबर फॉर एम्परर पैंग्विन्स पैंग्विन भी अंटार्टिका के कोस्टल एरिया में पाए जाते हैं नमबर फाइव इरेक्ट क्रेस्टेट पैंग्विन erect crested penguin, crested penguin group का एक हिस्सा है 1970 से इस penguin की population में काफी गिरावट आई है और इस penguin का scientific name है UWT's sclattery इस penguin की population तकरीबन 68,000 breeding pairs है life span इसका 12 years है और रही बात इसके conservation status की तो ये endangered है ये beautiful bird भी विलुप्त हो सकता है unfortunately और रही बात इसकी location की तो ये New Zealand के करीब islands में पाए जाते है ये penguin crested penguin group का एक हिस्सा है New Zealand में इन पक्षियों को आम तोर पर उनके मावनी नाम तवाकी से जाना जाता है और इस penguin का scientific name है UWT's pacurancus population की बात की जाए तो इनकी तकरीबन 1500 से 5000 breeding pairs की है unfortunately इनकी population कम होती जारी है और रही बात इसके conservation status की तो ये near endangered है ये penguins New Zealand के South Island के coastal area में पाए जाते हैं Galapagos penguin ये penguins दूसरे सभी penguins प्रजातियों में से सबसे कम शोर करने वाले जानवर है और ये banded group penguin का एक हिस्सा है इस penguin का scientific नाम है Phaniscus maliculus population इस penguin का सिर्फ 600 breeding pairs है जो की बहुती कम है इसका conservation status endangered है यानि ये विलुप्त हो सकता है और रही बात इसके life span की तो ये 12-15 years है ये penguins Ecuador देश के पास वाले islands में पाए जाते है Number 8 Gentoo penguin Gentoo penguin तीसरा सबसे बड़ा penguin है and it has the largest breeding range of any other penguin species इस penguin का scientific name है Pagoceles papua इसकी population 4,000,000 breeding pairs है life span इसका 12-15 years है और रही बात इसके conservation status की तो ये least concern है ये penguin अंटार्टिका और कुछ आइलेंड के coastal area में पाए जाते है Number 9 The King penguin इस penguin का scientific name है Aptanodite patagonicus और ये दूसरा सबसे बड़ा penguin है after the emperor penguin और इसकी population तकरीबन 1.6 million breeding pairs है life span इस penguin का 13-15 years है और इस penguin का conservation status thankfully least concern है ये penguin अंटार्टिका के coastal area और कुछ आइलेंड में पाए जाते हैं तो friends अभी तक हमने penguins की 9 species के बारे में जाना इसके अलावा और 9 species है जिसके बारे में मैं अपने future वीडियो में बताऊंगा ये मेरा पहला वीडियो है तो मैं इसे ज्यादा लंबा नहीं बनाना चाहता अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है अगर आपको ये वीडियो इन्फरमेटिव लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और चानल को जरूर सब्सक्राइब कर देना पैंग्विन इंटरनाशनल की वेबसाइट को जरूर चेक करना डिस्क्रिप्शन में आपको सबसे पहला लिंक मिल जाएंगा ओल राइट तो फिर फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही मेरा नाम है आतीव शेक मैं आपको मिलूंगा नेक्स वीडियो में एक और इन्फरमेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए स्टेए सेफ एंड हैव गुड वन